दोस्तों, आज हम सीखेंगे किसी भी redmi phone में automatic call recording kaise करते हैं। अगर आपके पास कोई भी redmi phone है या MI का फ़ोन है तो आप उसमें automatic call recording कर सकते हैं बिना किसी ऐप के। इसके लिए आपको redmi phone के डायलर में आ जाना है। इसके बाद दोस्तों, ऊपर में आपको सेटिंग का आइकॉन दिखाई देगा, आपको सेटिंग के आइकॉन पर क्लिक करना है। अगर आपको ऊपर में सेटिंग का आइकॉन दिखाई नहीं देता तो नीचे थ्री लाइन दिखाई देंगे, इस थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सेटिंग्स का आइकॉन दिखाई देगा, आपको सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह से कई सारी सेटिंग्स आ जाएगी। यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी Call Recording, आपको इसे ओपन करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रिकॉर्ड कॉल्स ऑटोमेटिकली, ये सेटिंग बंद है। बस आपको यहाँ से सेटिंग को ऑन कर देना है और यहाँ पर इसे ऑल पर सेलेक्ट कर देना है। तो दोस्तों क्या होगा, आपके फोन में जितनी भी कॉल होगी ऑल कॉल्स ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होगी। जी हाँ दोस्तों, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, automatic call recording हो जाएगी। लेकिन अगर आप चाहते हैं सेलेक्टेड नंबर की कॉल को रिकॉर्ड करना या अननोन नंबर की कॉल को रिकॉर्ड करना, तो ऐसा आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर सेलेक्टेड नंबर्स पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको कस्टम लिस्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको ऐड नंबर का ऑप्शन मिलेगा, ऐड नंबर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप जो भी नंबर ऐड कर देंगे और यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे, वो नंबर यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अब आपके फोन पर सिर्फ इसी बंदे की कॉल रिकॉर्ड होगी, इसके अलावा किसी की भी कॉल रिकॉर्ड नहीं होगी। इस तरह से यहाँ पर आप जितने चाहें उतने नंबर ऐड कर सकते हैं, उन्हीं लोगों की कॉल जो है वो ऑटोमेटिक रिकॉर्ड होगी। अगर नंबर को डिलीट करना है तो इस तरह से सेलेक्ट करना है, नीचे रिमूव पर क्लिक करके रिमूव कर देना है, तो नंबर यहां से डिलीट हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह से अगर आप चाहते हैं अननोन नंबर से जो कॉल आए वो रिकॉर्ड करना, तो यहां पर आपको अननोन नंबर का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये सेटिंग ऑन करने के बाद जितने भी अननोन नंबर से आपको कॉल आएंगे तो वो सारी की सारी कॉल रिकॉर्ड होगी। लेकिन अगर इसे ऑल पर सेट कर देंगे तो ऑल कॉल रिकॉर्ड होगी। और ये कॉल आपको कहां पर देखने के लिए मिल जाएगी, वो फोल्डर का नाम भी आपको यहां पर देखने के लिए मिल जाएगा। यहां पर आपको पता चल जाएगा कि Call Recording कहां पर सेव हो रही है। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।